नमस्कार दोस्तों, तो फाइनली हमारे कोच ईगो स्टीमैच ने हमारी भारतीय football टीम के लिए फीफा क्वालिफायर्स का जो दो बहुत इंपॉर्टेंट मैच है AFGHANISTAN की टीम के साथ, उसके लिए FINAL SQUAD ANNOUNCED कर दिया है। देखो भाई, अगर मैच के बारे में बात करें ना, तो ये जो दो क्रूशियल मैच है AFGHANISTAN की टीम के साथ, पहला मैच 21 मार्च को रात 12:30 बजे यानी 22 मार्च ही समझ लो, अवे मैच है, सऊदी अरेबिया में खेला जाएगा। और उसके बाद दूसरा मैच 26 मार्च को जो हमारा होम मैच होगा वो गुवाहाटी में खेला जाएगा। देखो भैया, अगर मैच की स्ट्रीमिंग या टेलीकास्ट के ऊपर बात करें तो ये जो अभी अवे मैच है ना, इसके भैया अभी स्ट्रीमिंग या टेलीकास्ट के बारे में कोई अता पता नहीं है। देखो मोस्ट प्रोबेबली वैसे तो स्पोर्ट्स 18 पर ही मैच टेलीकास्ट करना चाहिए, क्योंकि भाई देखो फीफा क्वालिफायर्स का मैच है, अब ये टेलीकास्ट नहीं करेंगे या फिर इसके बोल देंगे कि हमारे पास राइट्स नहीं है, फिर तो भैया समझ से बाहर है। और उसके बाद जो होम मैच है वो तो स्पोर्ट्स 18 पर ही टेलीकास्ट होगा और इवन स्ट्रीम भी जियो सिनेमा पर किया जाएगा। और ऊपर से भैया बात देखो अगर हमारी भारतीय football की है तो देखो हंसी मजाक तो यहाँ पर लगा ही रहता है, क्योंकि देखो अभी थोड़े दिन पहले हमारे प्रेसिडेंट कल्याण चौबे जी ने कहा था कि भैया टीम का शेड्यूल काफ़ी टाइट है, हमें सऊदी अरेबिया जल्द से जल्द पहुंचना है, इसलिए हमने टीम के लिए एक चार्टर्ड फ्लाइट अरेंज करवाई है, जिसके चलते हमारी टीम सऊदी अरेबिया में जल्दी जाकर पहुंचेगी, वहाँ के वेदर के हिसाब से अपने आप को ढालेगी और फिर ये चीज़ हमारे फीफा क्वालिफायर्स के मैच में AFGHANISTAN के खिलाफ काफ़ी हमें हेल्प करेगी। लेकिन अभी एक दो दिन पहले ये न्यूज़ आती है कि जो चार्टर्ड फ्लाइट इन्होंने अनाउंस किया था वो अब कैंसिल हो चुका है, टीम को नॉर्मली फ्लाइट में जाना पड़ेगा। कैंसिल इसलिए हुआ है क्योंकि भैया जो वहाँ का फंड्स था, जितने शायद से वहाँ पर अमाउंट लग रहा था उतने हमारी Indian football फेडरेशन के पास नहीं थे, इसलिए इसको एंड मोमेंट पर कैंसिल करना पड़ा। और उसके बाद हमारे प्रेसिडेंट साहब सभी को बोलते हैं,
कैसा लगा मेरा मजाक? <laughs>
अब ऐसे में भैया जो फाइनल मेंबर्स का स्क्वाड अनाउंस किया गया है ना, अगर उसके ऊपर नजर डालें तो एक बार गोलकीपर्स की लिस्ट पर नजर देखते हैं। देखो भैया गोलकीपर्स में तो जो थे वही हैं, गुरप्रीत सिंह संधू, अमरिंदर सिंह और विशाल केत। अब देखो जो कि गोलकीपर्स है ना, तो भैया यहाँ पर मैं पर्सनली ऐसा चाहता हूँ कि विशाल केत के ऊपर ट्रस्ट करना चाहिए और उनको स्टार्टिंग 11 में मौका देना चाहिए। देखो भैया ऑल रिस्पेक्ट गुरप्रीत सिंह संधू जी के लिए, लेकिन अभी फॉर्म के हिसाब से मैं विशाल केत के साथ ज़्यादा जाना प्रेफर करूंगा, क्योंकि देखो उसका रीज़न एक ये भी है, हमारी टीम के अंदर गुरप्रीत सिंह संधू और अमरिंदर सिंह काफ़ी लंबे टाइम से हिस्सा रहे हैं। मोस्टली गुरप्रीत सिंह संधू ही स्टार्ट करते हैं गोलकीपिंग की पोजीशन पर, लेकिन कभी गुरप्रीत सिंह संधू के अलावा अगर मौका दिया भी जाता है तो अमरिंदर सिंह को दिया जाता है, और कभी भी इन दोनों के अलावा नेशनल सीनियर टीम के अंदर थर्ड गोलकीपर ट्राई नहीं किया गया है। और ऐसे में हमारे खुद कोच ने यही बोला था कि भैया हम फॉर्म को ज़्यादा इस बार प्रेफर करेंगे फीफा क्वालिफायर्स के लिए। तो अभी जिस हिसाब से देखो भैया फॉर्म चल रही है, तो मेरे हिसाब से तो विशाल केत के साथ ही स्टार्टिंग 11 के अंदर जाना चाहिए। बाकी तो हमारे कोच साहब हम सबसे ज़्यादा ही अच्छा जानते होंगे कि किसके साथ जाना चाहिए और किसके साथ नहीं। और वहीं अगर अब अपनी नज़र एक बार हम defenders की लिस्ट के ऊपर डालते हैं ना, तो भैया देखो defenders की लिस्ट में आकाश मिश्रा, मेहताब सिंह, राहुल भेके, निखिल पुजारी, सुभाषिश बोस, अनवर अली, एम ए रनावड़े और जय गुप्ता। अब देखो भैया, इस डिफेंडर्स की लिस्ट में खास बात क्या है कि यहाँ पर एम ए रनावड़े और जय गुप्ता के ऊपर ट्रस्ट दिखाया गया है, उनके ऊपर कोच ने अपना भरोसा दिखाया है और उनको इस फीफा क्वालिफायर्स के लिए टीम के अंदर इंक्लूड किया है। इस डिफेंडर्स की लिस्ट के अंदर से जो बाकी के खिलाड़ी रिलीज हुए ना, लाल चुंगनुंगा, नरेंद्र गहलोत और प्रीतम कोटाल। देखो इनका फॉर्म अभी ज़्यादा अच्छा नहीं चल रहा था, गेम टाइम का भी इशू था। हाँ, लाल चुंगनुंगा के साथ यार मेरे हिसाब से शायद जाया जा सकता था मेहताब सिंह की जगह पर, क्योंकि देखो मेहताब सिंह अभी मुंबई सिटी एफसी के अंदर इतना कभी खेल रहे हैं कभी नहीं खेल रहे हैं, इसलिए मेरे हिसाब से लाल चुंगनुंगा एक ऐसे ऑप्शन थे जिनके साथ जा सकते थे। यंग है, अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं ईस्ट बंगाल के लिए और रेगुलर भी स्टार्ट कर रहे हैं, तो शायद से लाल चुंगनुंगा को इंक्लूड किया जा सकता था इन प्लेस ऑफ मेहताब सिंह। लेकिन इसके अलावा बाकी के जो ऑप्शन है हमारे पास काफ़ी अच्छे हैं। देखो अगर अनवर अली यहाँ सेंटर बैक की पोजीशन पर है ना, तो अब उनके साथ यहाँ पे सेंटर बैक के ऑप्शंस कौन है? मेहताब सिंह, राहुल भेके और सुभाषिश बोस। मेहताब सिंह मुझे नहीं लगता पर्सनली कि स्टार्ट करेंगे स्टार्टिंग इलेवन के अंदर, तो इधर या तो कोच राहुल भेके या फिर सुभाषिश बोस के साथ जाएंगे। अगर मैं अपनी तरफ से पर्सनली बताऊं तो भैया मेरे हिसाब से तो कोच को सुभाषिश बोस के साथ जाना चाहिए, क्योंकि देखो अगर सेंटर बैक का हमारा ऑप्शन ये हो जाएंगे ना, अनवर अली और सुभाषिश बोस, यंग खिलाड़ी है अनवर अली और एक्सपीरियंस खिलाड़ी साथ में सुभाषिश बोस है। राइट बैक की पोजीशन पर हम एम ए रनावड़े या फिर निखिल पुजारी, दोनों में से किसी के साथ भी जा सकते हैं, बट यहाँ पर मैं प्रेफर एम ए रनावड़े को करूंगा। और लेफ्ट बैक पर जय गुप्ता का ऑप्शन हमारे पास है और आकाश मिश्रा का भी ऑप्शन हमारे पास है। तो ऐसे में डिफेंडर्स की लिस्ट के अंदर काफ़ी ऑप्शन हैं और काफ़ी वेराइटीज़ है हमारे पास। तो अब यहाँ पर देखने वाली बात ये होगी कि जब हम अवे मैच में जाएंगे सऊदी अरेबिया के अंदर, तो वो चार खिलाड़ी जो डिफेंस लाइन के अंदर रहने वाले हैं उनके ऊपर कोच किन खिलाड़ियों के साथ ज़्यादा जाना प्रेफर करेंगे। और वहीं अगर अब हम इसके बाद मिडफील्डर्स के ऊपर नजर डालें ना, तो भैया मिडफील्डर्स की लिस्ट के अंदर है अनिरुद्ध थापा, ब्रांडन फर्नांडिस, लिस्टन कोलासो, महेश सिंह नावरेम, सहाल अब्दुल समद, सुरेश सिंह, जैक्सन सिंह, दीपक तांगेरी, अपुया और इमरान खान। तो देखो भैया ये जो मिडफील्डर्स की जो लिस्ट है ना, तो भैया थोड़ा सा शायद यहाँ पर मुझे लगता है मे भी पुतिया के साथ जाया जा सकता था, इधर in place of Anirudh Thapa या फिर सुरेश सिंह। अगर सुरेश सिंह को चलो एक बार को हम रख भी लेते हैं LINEUP के अंदर, तो यार अनिरुद्ध थापा मुझे ऐसा लगता है अभी उतना उनको गेम टाइम नहीं मिल रहा है। मोहन बगान के लिए भी कुछ अभी तक उन्होंने ऐसा स्पेशल नहीं किया है जिसकी वजह से उनको स्क्वाड के अंदर इंक्लूड किया जाए। बट स्टिल ईगो स्टिमैच ने उनको स्क्वाड के अंदर इंक्लूड किया है क्योंकि उनके सिस्टम का काफी लंबे टाइम से हिस्सा रहे हैं। लेकिन यार देखो अगर फॉर्म के बेसिस पर जाना ही था ना, तो मेरे हिसाब से पुतिया एक ऐसे ऑप्शन है जिनके साथ जाया जा सकता था। और वही इस मिडफील्डर्स की लिस्ट के अंदर एक सरप्राइज इंक्लूजन हुआ है इमरान खान का। तो भैया देखो लगातार अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं अपनी टीम जमशेदपुर के लिए, मिडफील्ड और विंग्स के अंदर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं।
और जिस हिसाब से इनका ये इंक्लूजन हुआ है तो कहीं ना कहीं काम आ सकते हैं ये फीफा क्वालिफायर्स के अंदर। देखो स्टार्टिंग इलेवन में मुझे तो नहीं लगता इनको जगह मिलेगी, लेकिन अगर एज अ सब्सटीट्यूट भी ये टीम के अंदर आते हैं तो फ्रेश लेग्स के साथ विंग्स के अंदर काफ़ी अच्छा काम कर सकते हैं इमरान खान। तो इसलिए जो इनका ये इंक्लूजन है इस टीम के अंदर काफ़ी डिजर्व करते हैं अपनी परफॉर्मेंस के चलते। और वहीं अगर आप फॉरवर्ड लाइन के ऊपर एक बार नजर डालें ना तो भैया यहाँ पर है sunil chettri, मनवीर सिंह, लालिंगजवाला चांगते और विक्रम प्रताप सिंह। अब देखो इस फॉरवर्ड लाइन के अंदर की सबसे अच्छी बात यह है कि ईगो स्टीमच उन खिलाड़ियों के साथ नहीं गए जो अभी आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं या फिर जिनके साथ गेम टाइम का इशू है। हमने प्रोबेबल्स की लिस्ट के अंदर देखा था कि ईशान पंडिता भी इंक्लूडेड थे, राहुल केपी भी इंक्लूडेड थे, लेकिन ईशान पंडिता को तो खैर गेम टाइम ही नहीं मिल रहा केरला ब्लास्टर्स की टीम के अंदर, और इधर राहुल केपी भी उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, उनको भी कभी गेम टाइम मिल रहा है कभी गेम टाइम नहीं मिल रहा है। तो इसीलिए यहाँ पर एक अच्छी चीज़ ये हुई है कि ईशान पंडिता और राहुल केपी दोनों नहीं है फॉरवर्ड लाइन के अंदर, लेकिन हाँ इनकी जगह एक खिलाड़ी है नंदा कुमार, इनके साथ शायद से कोच इनको इंक्लूड कर सकते थे फॉरवर्ड लाइन के लिए, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि यार देखो रेगुलर अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं अपनी टीम ईस्ट बंगाल के लिए, स्कोरिंग एबिलिटी भी इनकी काफ़ी अच्छी है जितना हमने इनको देखा है, गोल के सामने जितना आते हैं काफ़ी कॉन्फिडेंट लगते हैं बॉल के ऊपर। और विक्रम प्रताप को जो इंक्लूड किया है तो भैया तो देखो पूरे फॉर्म के बेसिस पर इंक्लूड किया है। अभी मुंबई सिटी एफसी की टीम के लिए जो कमाल कर रहे हैं ये स्ट्राइकर की पोजीशन पर, तो भैया लाजवाब काम कर रहे हैं। अभी रिसेंट में हैट्रिक भी स्कोर करी है, तो उसी हैट्रिक का ये नतीजा है जो इनको इस फीफा क्वालिफायर्स की टीम के अंदर इंक्लूड किया है। अब देखने वाली बात ये होगी कि स्ट्राइकर की पोजीशन पर कोच साहब किसके साथ जाएंगे। तो वही भाई अब इस स्क्वाड के बेसिस पर चलते हुए अगर हम एक बार प्रेडिक्टेड LINEUP के ऊपर नजर डालें ना कि इस स्क्वाड में से वो कौन से ग्यारह खिलाड़ी हैं जो टीम के अंदर स्टार्ट कर सकते हैं AFGHANISTAN के साथ आने वाले मैचेस में। जैसा कि भैया देखो सबको पता है हमारे coach Igor Stimac most probably four two three one की फॉर्मेशन के साथ जाते हैं, और अगर फोर टू थ्री वन की फॉर्मेशन है तो मेरे हिसाब से कुछ इस तरीके की दिखनी चाहिए। भैया देखो मेरे लिए तो अगर गोलकीपिंग के पोजीशन पर कोई स्टार्ट करता है तो वो विशाल कैथ है, जैसा कि आप अपने सामने देख रहे हो। आप डिफेंस लाइन में देखें तो अनवर अली सेंटर बैक पर है, उनके साथ मैंने पेयर यहाँ पर सुभाषिश बोस को रखा है। राइट बैक में एम ए रनावड़े और निखिल पुजारी दोनों हैं, बट मैं एम ए रनावड़े को प्रेफर करूंगा राइट बैक में, और लेफ्ट बैक में आकाश मिश्रा और जय गुप्ता के ऑप्शन है, तो इन दोनों में से कोई भी स्टार्ट कर सकता है, दोनों एक जैसे खिलाड़ी हैं, बट शायद से जय गुप्ता फिजिकलिटी और हाइट के मामले में थोड़े ज़्यादा अच्छे हैं, तो मे बी शायद से हम इनको स्टार्ट करते हुए देख सकते हैं। और अब यहाँ पर जो ये दो डिफेंसिव मिडफील्डर्स है ना, यहाँ पर मैंने अपुया और जैक्सन सिंह की जोड़ी रखी है। दोनों बॉल के ऊपर काफी कंफर्टेबल है, बॉल कंट्रोल दोनों का काफी अच्छा है, मिडफील्ड से गेम चलाना जानते हैं, अटैक तो आगे जाते ही हैं लेकिन डिफेंस की काफी ज्यादा ये हेल्प करते हैं। तो ऐसे में डिफेंसिव मिडफील्डर्स दो यहाँ पर मैंने अपुया और जैक्सन सिंह को रखा है, क्योंकि अगर आगे जाके सब्स्टिट्यूट करना भी पड़ता है तो इनकी जगह पर सब्स्टिट्यूट के लिए अनिरुद्ध थापा और सुरेश सिंह के ऑप्शन भी हैं बेंच के अंदर। और आगे की जो तीन में अटैकिंग मिडफील्डर है, यहाँ पर मैं साहल अब्दुल समद के साथ जाना चाहूँगा, जिस तरीके की वो फॉर्म में चल रहे हैं।
राइट विंग और लेफ्ट विंग के ऑप्शंस पर मैं भैया देखो राइट विंग पे विक्रम प्रताप और लेफ्ट विंग पे लालिंगवाला चांगटे के साथ जाना चाहूँगा और स्ट्राइकर इधर sunil chettri या फिर मनवीर सिंह, इन दोनों में से कोई भी स्टार्ट कर सकता है। विंग्स के लिए हमारे पास और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, महेश सिंह नौरेम भी हैं, इमरान खान भी है, लिस्टन कोलासो भी है। तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस हैं हमारे पास विंग्स और मिडफील्ड के लिए, जिनको यूज़ अच्छे तरीके से किया जा सकता है फ्रेश फ्लैग्स के तौर पर। काफ़ी सारी थ्योरीज हैं यार। अब देखने वाली बात ये होगी कि हमारे कोच साहब किस इलेवन के साथ जाना पसंद करेंगे। तो ऑल राइट गाइस यार, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको क्या लगता है कि क्या इलेवन होनी चाहिए हमारी AFGHANISTAN के खिलाफ, कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे की वीडियोस आप लोगों के पास आती रहे। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में अगली कहानी के साथ। जय हिंद।